विदिशा में बाढ़ वाले गणेश मंदिर के पास उफनती बेतवा में नहाने गए भाजपा जिला अध्यक्ष राकेश जादौन सहित दो कार्यकर्ता पानी में डूब गए। उन्हें मौके पर मौजूद होमगार्ड जवानों ने बचा लिया। घटना गुरुवार शाम की बताई गई है। फिलहाल जिला अध्यक्ष सहित एक कार्यकर्ता को MEDICAL COLLEGE में भर्ती किया है। गुरुवार को गणेशोत्सव के दौरान बाढ़ वाले गणेश मंदिर पर भक्तों का आना जाना लगा था। देर शाम के समय बाढ़ वाले गणेश के दर्शनों के लिए भाजपा जिला अध्यक्ष राकेश जादौन, भाजपा नेता तेजेंद्र सिंह बन्नू और यशपाल सिंह मंदिर दर्शन के लिए गए थे। मंदिर में दर्शन करने के बाद वे नहाने के लिए रंगाई पर बने स्टॉप डैम पर पहुंच गए। बाढ़ वाले गणेश मंदिर पर ही होमगार्ड की टीम मौजूद थी। जब जिला अध्यक्ष अपने कार्यकर्ताओं के साथ नहाने जा रहे थे, तब दोनों होमगार्ड के जवानों ने उनसे नहाने का अनुरोध किया, लेकिन वे वहां नहाने गए। इस दौरान नहाते समय घाट की नदी के अंदर की ओर चले गए। पानी का तेज बहाव और गहरा होने के कारण वह पानी में फंस गए और हालात इतने खराब हो गए कि निकलना मुश्किल हो गया। घाट पर मौजूद लोगों ने उन्हें नदी में फंसा देख शोर मचाया। जिलाध्यक्ष जादौन और यशपाल सिंह झरने के निचले हिस्से में डूबते चले गए, जबकि तेजेंद्र सिंह किसी तरह से तैरकर पानी के दूर चले गए। आवाज सुनकर होमगार्ड जवान माधव सिंह कुशवाहा और कैलाश विश्वकर्मा ने पानी की छलांग लगा दी और लाइफ जैकेट की मदद से जिला अध्यक्ष और यशपाल को सुरक्षित बाहर निकाल लिया। पानी में डूबने के कारण भाजपा जिला अध्यक्ष के पेट में पानी चला गया था। होमगार्ड टीम ने उनके पेट से पानी निकाला और उन्हें तत्काल MEDICAL COLLEGE में भर्ती कराया। यशपाल और भाजपा जिला अध्यक्ष MEDICAL COLLEGE में भर्ती है। डॉक्टर के अनुसार राकेश जादौन को सांस लेने में परेशानी हो रही है, उन्हें आईसीयू में भर्ती किया गया है।